नमस्ते, चैनल में फिर से स्वागत करती हूँ। मेरा जो पिछला वीडियो था तुलसी के बारे में मैं कुछ आप लोगों को जानकारी दी थी, मुझे जितना मालूम था, पर एक बात बताना भूल गई थी। मुझे थोड़ा मैं कहीं पे पढ़ी थी पर उस टाइम मैं आप लोगों को बताना भूल गई थी, पर विजय भैया जी ने कमेंट के थ्रू मुझे याद दिला दी है। Thank you, many many thanks Vijay भाई जी। और ये जो तुलसी का जो पत्ता है, मैं आप लोगों को बोली हूँ, सुबह को जो पाँच से छः या सात पत्ता जो रेगुलरली सेवन करते हैं, कोई भी तरह के हेल्थ प्रॉब्लम किसी भी तरह के नहीं होता है। ये तुलसी का जो पत्ता है उसको हम डायरेक्टली दांतों में नहीं चबाना चाहिए, यानी कि च्यूइंग नहीं करते हैं, दांतों में दबा के नहीं खाते हैं। ये आप लोगों को मैं बताना भूल गई, ये भी आप लोग जानना चाहिए। बहुत सारे लोगों जाने हैं, मैं भी कहीं पढ़ी थी। आ, मैं स्क्रीन के ऊपर एक लगा दूंगी, आप उससे भी पढ़ के जान लीजिएगा क्या प्रॉब्लम है। हम तुलसी का जो पत्ता है जब चबा के खाएंगे या दांतों में दबा के खाएंगे क्या प्रॉब्लम होता है। दांतों में थोड़ा कुछ प्रॉब्लम आता है, पर मैं तो साइंटिफिकली आप लोगों को कुछ प्रूफ नहीं दे सकती हूँ। मैं जहाँ पढ़ी हूँ, सीखी हूँ, ये भी आप लोगों को बता रही हूँ। आप लोग भी सर्च करके जान सकते हैं और मैं थोड़ा सा स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को लिख के दे रही हूँ, उससे भी आप लोग पढ़ लीजिएगा ध्यान देके। और ये बात मैं उस वीडियो में बताना भूल गई थी और आज भी मैं कुछ होम रेमेडी तुलसी को लेकर ही लाई हूँ। आप लोगों को भी बोली थी आने वाले दिनों में मैं कुछ नया तुलसी को लेकर कुछ नया होम रेमेडी आप लोगों को दिखाऊंगी। ये तुलसी भी हमारे स्किन केयर के लिए बहुत फायदा देता है। हमारे स्किन का जो एलर्जिक प्रॉब्लम है, स्किन में एलर्जी होता है, रैशेस होता है, उनको भी दूर करता है। स्पेशली जिन लोगों का पिंपल्स प्रॉब्लम है, स्किन में थोड़ा फंगल इन्फेक्शन होके इचिंग हो रहा है, उनके लिए तुलसी का स्किन केयर बहुत फायदेमंद होता है। मैं मैं जब बचपन में एक दो बार देखी हूँ, मेरा दादी माँ क्या करती थी, जब हाथों में तुलसी को तो पैरों में या कहीं भी कुछ हो स्किन में नहीं लगाते हैं, क्योंकि तुलसी को हम पूजा करते हैं। तो प्लीज़ उस बारे भी ध्यान बारे में भी ध्यान दीजिएगा, क्योंकि हमारे ये पूजनीय है। तो पैर मेरी जो दादी माँ है बोलती थी, पैरों में जो प्रॉब्लम होती थी, स्किन का प्रॉब्लम, हम नहीं लगाते थे, तुलसी का कुछ भी रेमेडी यूज नहीं करते थे। पर हाथों में या मुंह में और कहीं पे हो थोड़ा थोड़ा एलर्जी या रैशेस हो के हो जाता है, इचिंग होता है। उसी जो स्किन एलर्जी को मेरी दादी माँ क्या करती थी, तुलसी का पत्ता हाथों में इस तरह मसल मसल के उससे ही लेप दे देती थी, उससे ही लगा देती थी उस जगह पे। और ऐसे ही तीन चार बार करने से उनका जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाता था। और इसमें थोड़ा सा देखी हूँ, उस टाइम इतना ध्यान नहीं दी थी, अभी जितना मैं पढ़ रही हूँ और उसके बारे में थोड़ा सोच रही हूँ, ऐसा होता था उस टाइम पे। पर उनका तो हो जाता था ठीक, वो कभी भी कुछ दवाई ऐसे ही जानबूझ के थोड़ा सा कुछ प्रॉब्लम हो दवाई ले आओ, खा लो या लगा लो, ऐसे नहीं करते थे। तो हमारे पास सब कुछ है, हमारे प्रकृति में या ये जो नेचर में सब कुछ भरा हुआ है, हम लोग भी छोटी छोटी जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व कर सकते हैं आसानी से। तो स्किन केयर के लिए भी आ, मैं कुछ आज आप लोगों को बताऊंगी, आगे दिखाऊंगी। आप लोग प्लीज़ वीडियो को कंटिन्यू कीजिएगा। मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो लाइक तो ज़रूर कीजिएगा, और जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को देख रहे हैं, मैं रिक्वेस्ट करती हूँ प्लीज़ प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये जो तुलसी बेनिफिट्स देता है हमारे हेल्थ के लिए और स्किन के लिए, तो हम लोग उसके बारे में जानना चाहिए। और सबसे पहले थोड़ा सा बोलूँगी, क्योंकि जो भी स्किन केयर हम करते हैं अंदर से हम भी थोड़ा मजबूत होना चाहिए, अंदर से सब कुछ ठीक हो तो हमारे स्किन भी ग्लो करता है, स्किन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है। पर तुलसी को हम तुलसी का पानी जूस या तुलसी पत्ता को थोड़ा गर्म पानी में, में डाल के ऐसे रख लो या उबाल लो, उसमें आप लोग हल्दी थोड़ा मिला के सुबह पियो। तो मैं तो बोली थी पहले वाला वीडियो में, तो हमारा ये डिटॉक्स ड्रिंक होता है। ऐसे करने से हमारे अंदर का जो जो भी गंदगी है वो निकल आता है, डिटॉक्स होता है। और उसके बाद हम जो स्किन केयर करते हैं वो अच्छा से काम करता है और हमारा स्किन ग्लो करता है, स्किन का हर तरह का प्रॉब्लम भी सॉल्व होता है। तो थोड़ा सा कुछ मैं आप लोगों को ये बता दी हूँ, आगे वीडियो को कंटिन्यू करते हैं।
पहले तुलसी पत्ता को अच्छे से साफ करना है। साफ हो जाने के बाद एक डंठल तुलसी पत्ता, दो चुटकी हल्दी पाउडर मिला के एक ग्लास पानी को अच्छे से उबाल दे देने से हल्दी और तुलसी पत्ता वाला पानी बन जाता है।
देखिए उस पानी में से मैं इतना लाई हूँ पीने के लिए, फुल ग्लास दी थी, इतना तक था, थोड़ा बचा के रखी हूँ, बाद में पी लूँगी। आ, ये सिर्फ हल्दी और तुलसी को मैं उबाल के लाई हूँ। आपके पास जो रॉ हल्दी, कच्चा हल्दी है तो उसमें से एक टुकड़ा भी कद्दूकस करके आप लोग ये पाउडर के जगह उसका भी यूज कर सकते हैं, वो, वो भी बहुत फायदा देता है। ये कैंसर प्रिवेंशन के लिए हल्दी तुलसी दोनों का बेनिफिट है कैंसर प्रिवेंशन के लिए और सर्दी जुकाम के लिए, वेट लॉस के लिए और डिटॉक्स ड्रिंक के तरह भी बहुत अच्छा काम देगा। तो अच्छे से इसको सुबह को पी लीजिए और उसके बाद अंदर से हम मजबूत हो जाएंगे और जो भी स्किन केयर करेंगे ठीक से काम देगा। आप लोग ऐसे ही पी सकते हैं, नहीं तो अच्छा नहीं लगता है। बीच बीच में स्वाद को थोड़ा बढ़ाना चाहते हैं तो एक छोटा चम्मच हनी मिला सकते हैं और कुछ बूंदे लेमन जूस भी मिला सकते हैं। पर ऐसे ही पीना बहुत अच्छा है। बीच बीच में आप लोग चेंज करके भी पी ले, पी सकते हैं, वो भी अच्छा होता है।
अभी स्किन केयर के लिए रेमेडी शुरू करते हैं। मैं ये कुट्टा यूज़ की हूँ, उसको अच्छे से साफ़ करती हूँ। आप भी जब ये इस तरह यूज़ करेंगे या मिक्सी जार यूज़ करेंगे, अच्छे से साफ़ करके उसके बाद जितना तुलसी पत्ता यूज़ करना है लेके अच्छे से पेस्ट बना लेना है। मैं इस तरह मसल मसल के अच्छे से पेस्ट बना ली हूँ। एक चम्मच से ज़्यादा या एक बड़ा चम्मच होगा मेरा इतना तुलसी का पेस्ट बना है। उसके साथ कुछ बूंदे या एक छोटा चम्मच करीबन हनी मिला देना है। हनी मिला के दोनों को अच्छे से मिला के मुंह में लगाना है।
देखिए ऐसा बना है। आप लोग कोल्ड एंड कफ के लिए मैं जो रेमेडी बताती हूँ ऐसे ही घर में करते हैं। हम लोग बचपन में भी ऐसा, मैं तो बहुत तुलसी का पत्ता का जो रस है और हनी मिला के बहुत सारे बचपन में खाई हूँ। तो ये मैं खाने के लिए नहीं बोल रही हूँ, मुंह में हमारे स्किन केयर के लिए बोल रही हूँ। ये हमारे स्किन के लिए भी बहुत सारे फायदा देगा। आप लोग तो हमेशा जो फेस पैक बनाते हैं हनी मिलाते हैं, और ये तुलसी के पत्ता स्पेशली जो टीन एज में जो लड़कियां हैं उनका जो पिंपल प्रॉब्लम होता है और हमारा जो स्किन में रैशेस है, पिगमेंटेशन है, ईचिंग प्रॉब्लम है, ये सब दूर करता है। तो बीच बीच में हम लोग जो आंगन में तुलसी है थोड़ा सा लाके इस तरह हनी मिला के मुंह में लगा के 10 से 15 मिनट रख सकते हैं। उसके बीच भी हम काम कर सकते हैं और अच्छे से मुंह को नॉर्मल वाटर से धो लीजिए। ये बहुत अच्छा काम देता है। प्रकृति में भरपूर है हमारे लिए, खाने के लिए, हमारे हेल्थ का प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए और साथ ही साथ हमारे स्किन केयर, हेयर केयर के लिए भी बहुत सारे रेमेडी भरपूर है। हम लोग यूज करें तो बहुत सारे बेनिफिट ले सकते हैं। तो मैं अभी आप लोगों को लगा के दिखाऊंगी। हाथों को अच्छे से साफ कर लेना है और मुंह को भी अच्छे से रोज वाटर हो या फेस वॉश से अच्छे से साफ कर लीजिए। उसके बाद इस तरह मुंह में लगाना है, हाथों में अच्छे से मिला के। पर ज़्यादा पानी हो जाए तो थोड़ा सा जो चंदन पाउडर आता है उसको भी आप मिला के पैक की तरह यूज कर सकते हैं। देखिए इस तरह मैं लगा ली हूँ और आप लोगों को बोली हूँ, ज़्यादा पानी हो जाए चंदन पाउडर भी मिला लेना, नहीं तो ऐसे ही ये तुलसी पत्ता का पेस्ट अच्छे से बना लो, और नहीं तो ये जूस के साथ भी हम लोग हनी मिला के इस तरह लगा सकते हैं। हमारे मुंह के जो स्किन है उन बहुत फायदा देता है, बहुत अच्छा काम देता है। स्किन का कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है, fungal infection, itching, rashes skin में कोई भी नहीं रहता है और पिंपल प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाता है। इस तरह देखिए तुलसी के तुलसी का जो पत्ता है उसके साथ कौन-कौन सा जो आ, हम चीज मिला के फेशियल भी कर सकते हैं, उसको भी आ, आगे मैं दिखाऊंगी। थोड़ा पत्ता मेरा हो जाए कलेक्ट करके अच्छे से रख लूँ तो आप लोगों को जरूर वीडियो बना के दिखाऊंगी। ये हमारे जो स्किन के लिए बहुत फायदा देता है, जो हमारे हेल्थ के लिए हम यूज करते हैं, हेल्थ के साथ ही साथ ये स्किन केयर के लिए भी अच्छा होता है, उससे भी आप लोगों को अच्छे से मैं दिखाऊंगी। देखिए इस तरह अच्छे से मुंह को मैं धो ली हूँ। आप चाहें तो थोड़ा टावल को भिगो कर भी इस तरह वाइप कर सकते हैं, पोंछ सकते हैं, पर अच्छे से मैं धो के आई हूँ। थोड़ा इस तरह देखिए स्किन भी साफ दिख रहा है। और एक बार तो आप लगाएंगे तो ज़्यादा कुछ मेरा तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा थोड़ा कहीं कहीं पे पिगमेंटेशन शुरू हो रहा है मेरा भी। ये थोड़ा हमारा जो लेडीज लोगों का हार्मोनल इम्बैलेंस से शुरू होता है, पर हम लोग केयर करेंगे तो ये ज़्यादा नहीं बढ़ेगा और ज़्यादा जिद्दी होके जो दाग रह जाता है पिगमेंटेशन का वो नहीं होगा। हम लोग हमारे जो नेचर में जो चीज़ है, मैं तो बताती आ रही हूँ, कई कई चीज़ आप लोगों को पहले बताई हूँ। ये सब यूज करने से हमारा कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है और हम लोगों को ये जो जिद्दी हो जाता है दाग और पिगमेंटेशन और पिंपल का दाग भी जो टीन एज लड़कियों का रह जाता है काला काला सा, और दाग रह जाए या पिंपल का कोई भी थोड़ा सा जो फंगल इन्फेक्शन से कुछ भी रह जाता है दाग, उसके साइड के स्किन जो है मुंह में वो इचिंग होता है। ये भी बहुत आप लोग लड़कियों को, लड़कियां जो है मैं देखी हूँ, इचिंग होता है फेस का स्किन। ये सब यूज करने से, ये तो तुलसी पत्ता का जूस कोई भी साइड इफेक्ट नहीं। आशा करती हूँ ये वीडियो भी हमेशा की तरह आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। फिर मिलूंगी और एक अच्छा सा होम रेमेडी के साथ। Thanks for watching, bye friends.